अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बड़े के shami kabab ki recipe, जिसको हम बनाने वाले हैं एक स्पेशल shami kabab मसाले के साथ। तो बहुत ही डिलीशियस ये shami kabab बनकर तैयार होते हैं। जब आप एक बार इसको बनाएंगे तो आप इस रेसिपी के फ़ैन हो जाएंगे। तो आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। तो अगर रेसिपी पसंद आए प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमने इस डिलीशियस shami kabab को कैसे बनाया। तो सबसे पहले हमें इसके लिए चाहिए हाफ़ के जी कीमा। कीमा हमने फ़ैट के साथ लिया है, ट्वेंटी परसेंट फ़ैट होना चाहिए, एटी परसेंट कीमा, तभी आपके shami kabab बहुत ही टेस्टी बनेंगे। रूखे कीमे के साथ इतने अच्छे नहीं बनते। तो अब यहाँ पर shami kabab मसाला तैयार करेंगे। वन टेबल स्पून हमने लिया है यहाँ पर साबुत धनिया, आठ ले लिए हमने लाल मिर्च साबुत, ये कम तीखी वाली हैं। वन टीस्पून ज़ीरा, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, एक जावित्री का फूल, पाँच लौंग, वन टीस्पून काली मिर्च और दस ले ली हमने कबाब चीनी। ये देखिए इस तरह की ये कबाब चीनी होती हैं, ये देखिए इस तरह की होती हैं। आपके पास नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। एक बड़ी इलायची ले लिए। अब हम एक पैन ले लेंगे और इन सभी मसालों को हमें हल्का सा रोस्ट कर लेना है ताकि थोड़े से क्रिस्पी हो जाएं और थोड़ा सा फ्लेवर भी आ जाए इसमें। तो ये देखिए हमने इनको रोस्ट कर लिया। अब इसको ठंडा कर कर एक मिक्सी जार में डालकर थोड़ा सा मोटा मोटा सा हमें पीस लेना है, एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है, हल्का सा दरदरा रखना है। तो यहाँ पर हम इसका एक दरदरा सा पाउडर बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने ये दरदरा पीस लिया है। आप चाहें इसको कूट भी सकते हैं। तो अब एक प्रेशर कुकर लेंगे, इसमें कीमे को ऐड करेंगे। कीमे को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है और अब इसमें ऐड करेंगे सौ ग्राम, हंड्रेड ग्राम चने की दाल, जिसको हमने आधा घंटे भिगो कर रख दिया था। थोड़ी सी ये फूल गई है। दस से बारह लहसुन की कलियां ऐड करेंगे। एक इंच का अदरक का टुकड़ा, जिसको छोटे छोटे से पीसेज में हमने कट कर लिया है, क्योंकि हम साबुत डालेंगे तो ये गलता नहीं है। और एक बड़े साइज़ का प्याज रफली चॉप किया हुआ ये ऐड कर देंगे। और अब इसमें ऐड करना है हमें दो तेज़पत्ता। और अब ऐड करेंगे हम यहाँ पर shami kabab मसाला जो हमने बनाकर रखा हुआ था। इस मसाले को बनाकर आप स्टोर भी कर सकते हैं, जब भी आपका मन करे तब तब ये shami kabab बना सकते हैं। और डेढ़ टीस्पून डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा, जितना आप पसंद करते हैं। और एक गिलास हम इसमें पानी ऐड करेंगे। हम पानी की क्वांटिटी कम रखेंगे क्योंकि हम प्रेशर कुकर में बना रहे हैं। अगर आप बेसिल में बना रहे हैं यानी भगोने में, तो पानी की क्वांटिटी ज़्यादा रखिए, यानी तीन गिलास रखिएगा। और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो ये देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसको लिड से कवर कर देंगे। एक सीटी लेंगे हम हाई फ्लेम पर और 20 मिनट स्लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर देखिए 20 मिनट हो चुके थे, 20 मिनट, और कीमे में जितना देखिए गल चुकी है दाल, ऑलमोस्ट गल चुकी है। अब हाई फ्लेम पर हम इसको थोड़ा सा भून लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने इसको भून लिया है थोड़ा सा। तो बस ये अच्छे से भुन चुका है। फ्लेम को हमने बंद कर दिया। अब इसको ठंडा कर कर हमने पीस लिया है। ये देखिए इस तरह से एकदम बारीक पीस लेना है। अब इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून भरकर बेसन। हमने इसको रोस्ट कर लिया है बेसन को, यानी थोड़ा सा भून लेना है तो बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। और अब इसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज बारीक कट किए हुए, वन हैंडफुल हरा धनिया बारीक कट किया हुआ, पाँच हरी मिर्च बारीक कट किए हुई। तो ये सभी चीज़ें ऐड कर देंगे। जो हमने बेसन डाला है उससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है kabab के अंदर। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए कीमे को हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसके हम shami kabab बनाएंगे। जितने बड़े या फिर जितने छोटे आप बनाना चाहें बना सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से ये देखिए, तो यहाँ पर मैं इस तरह से shami kabab बना लूँगी। तो ये देखिए हमारे shami kabab बनकर रेडी हो चुके हैं। और अब इनको करेंगे हम फ्राई। आप इसको शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं शैलो फ्राई करूँगी। ऑयल को हमने एक पैन में ले लिया है और गर्म कर लिया है अच्छे से। अब इसमें हमने जो shami kabab बनाए थे वो ड्रॉप कर देंगे। ये देखिए इस तरह से हमने लगा दिए हैं और अच्छे से एक साइड से हमें अच्छा कलर आने तक सिकने देना है। दो मिनट लग जाएंगे हाई फ्लेम पर एक साइड से सिकने में। तो ये देखिए हमने इसकी साइड चेंज करनी है। अच्छे से ये गोल्डन फ्राई हो चुके हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर आ गया है, एकदम क्रिस्पी से हो चुके हैं ये। तो दूसरी साइड से भी हम इसको इसी तरह सेक लेंगे। अगर आपको हमारी बड़े की यानी बफेलो की कोई भी रेसिपी चाहिए उससे रिलेटेड तो हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। बिरयानी की रेसिपी, कोरमे की रेसिपी, स्ट्यू की रेसिपी, जो भी चाहिए वो हमारे चैनल पर अपलोड है। तो यहाँ पर देखिए दूसरी साइड से भी अच्छा कलर आ गया है और ये सिक चुके हैं। तो बस ये देखिए ठंडे होकर एकदम ये थोड़े से क्रिस्पी हो जाएंगे और ज़्यादा। तो चलिए अब इसको हम सर्व करते हैं। तो आप देख सकते हैं एकदम क्रिस्पी से shami kabab बनकर तैयार हुए हैं। और इसको सर्व करेंगे प्याज के लच्छों के साथ और टोमेटोज़, जो भी सैलेड में आप पसंद करते हो वो ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर हम सर्व करेंगे ग्रीन चटनी, जिसकी रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है, और रेड चटनी की रेसिपी भी मेरे चैनल पर अपलोड है। दोनों चटनियों की रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसको सर्व कर सकते हैं आप चपाती के साथ, पूरी के साथ, रोटी के साथ, रुमाली रोटी के साथ, पराठे के साथ। तो यहाँ पर मैं पराठे के साथ सर्व कर रही हूँ, ये देखिए।
इस तरह से आप ग्रीन चटनी लगाइए और इसके ऊपर रेड चटनी और थोड़े से प्याज के लच्छे। तो बस यहाँ पर रेडी है आपका टेस्टी सा shami kabab पराठा। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।